और ये सीधी तस्वीरें हैं कानपूर की जहां पर तीर्ष की पृधान मंत्री नरेंद्र मोदी पहुंचे हैं और साथी साथ मुख्य मंदी योगी आतितनातपी और राजपाल आनंदी बेन पटेल भी साथ में हैं पुझा अर्चना का कारिक्टरम ये कानपूर की तस्वीरें हम अपने दर्षकों को दिखा रहे हैं तो ग्राउंड ब्रेकिंग सेरिमनी के बाद फिलाल पहुंचे और पक्री माता मंदिर पहुँचे हुए हैं यसी थी तस्वीरे हम अपने दर्शकों को दिखा रहे हैं जहां पर पुझा आचना की विधान के साथ किस तरीके से आशिरबात भी लिया पुझा आचना की तो अप्रकातार जिस तरीके से रखनेव के बाद प्रानपूर का कारिक्रम और दो जगें और भी कारिक्रम है विधान मंत्री नरेंद मोदी का तो ब्यार आम बेटकर भवन भी चाहेंगे साथ ही साथ आपको बता दें के मिलन केंद भी चाहेंगे जहां पर राश्टपती का पेत्रिक निवास है तो यह वो अपने कारिक्रम में जो अपने तर्श्टों को लगातार जानकारी भी दे रहें लेकि इतलाल किसी भी तस्वीरें उपराजपाल आप देख सकते हैं सीथी तस्वीरें जो गाउं का पैत्रिक मंदर है पराव का वहाँ पर पूज़ा अर्चना करते हुए वेद विशेश विहद अबभुत है यह पल वहद खास है को कि राश्टपती जी के साथ परदार मंट्री जी भी इस वक्त मेश बाद में जो अब हमेशा से आते रहे हैं तो परोग गाव में पहुचे हैं प्रधानन्फी नरेंज बोधी परोग गाव है राष्ट्रकति रामनाथ कोविंध का राष्टति रामनाथ कोविंध अपने परिजलों के साथ में साथ में तो उसके अंदर दो दर्वाजे थे और उस दर्वाजे में पत्र की जो मूर्टिया निकली और उसी मूर्टि को पत्री देवी के दाम से पत्री देवी बंदिर के दाम से जाना जाता है और ये उसके बाद जब बर्गत का पेंड गिरा तो वहाँ पर जो माननी राश्पती जी है उनकी जो पिता जी थे उन्होंने एक कच्चा चबूतरा बनाया और फिर आगे गाउवालों ने 2005 और 2006 के बीच इस बंदिर का नर्मान केया और इस बंदिर के नर्मान में गाउवालों की अहम भूमिका थी इस बंदिर के बारे में कहा जाता है कि जो भी यहां आता है जो भी अपनी मुरादे मांगता है उसकी मौनकामनस सिद्ध होती है और लोग का मानना है कि राश्पती जी भी भारत के इस महान पद को जब सुसोवित किये तो देवी जी का भी आशिरवाद रहा है जैसा कि महांत जी ने बताया हमें महांत रविंदर परशाथ सिंग जी ने कि चैतर में जो पत्थर की बूर्तिया है पत्थरी देवी माता की वो चैतर में उनकी संख्या अचानक बढ़ जाती है इस बंदिर के बारे में अगर हम कहें तो शाम को दो घंटे और सबेरे एक घंटा यहाँ पर रामाईन का पार्ट होता है जिसमें गाउवालों के साथ साथ आजपास के लोग भी सामीर होते हैं आप देख रहे हैं यह शांदार छन है यह एतिहाजिक छन है आप हिंदू भागवानों में से सबसे प्रमुक देवी है मादुर्गा इन्हें महिलाओं के शक्ति के तौर पर भी देखा जाता है और हर साल इनी मादुर्गा के नो रुपों को पुजा जाता है इन नौ दिनों के दौरान हर दिन मादुर्गा के नौ रुपों की अरादना की जाती है आप देखिए ये पत्री देवी का जो मंदिर है ये जो तमाम तरह के जो है मूर्तिया है और इन मूर्तियों में आप देखे कि यहाँ जो अस्थानिया गाउवाले हैं वो पढ़ान मंतिर जी के लिए स्वागत के लिए उनके समर्थन में यहाँ पर खड़े हैं और आपको बैने पहले बता है कि परोखा गाउ के रहनिया चोक के पास ये पत्री देवी का मंदिर है जिसने राश्टपती रामनात कोविद जी की गहरी आस्था है और ग्रामिनों के लिए सार पत्री देवी मंदिर के आसपास निल की कोटिया थी उनके खत्म होने के बाद पत्री देवी मंदिर की देखरेख राश्टपती के पिता स्वर्गया मैकूलाल कोरी जी करने रगे उन्होंने चंदा करके मंदिर का कच्चा चबुत्रा बनवाया, जिसके बाद धिरे-धिरे मंदिर का नर्वान होने लगा राश्ट्पती के पिता जी के समय से उनके परिवार के लोग आज भी देवी की पूझा करते आ रहे हैं इसी तरह राश्ट्पती आप देख सकते हैं तस्वीरे अपने आप में बहुत कुछ बया कर रही है किस तरह से उत्साहित है ग्रामीर प्रधार मंत्री को अपने बीच में पाकर करकि राश्टरपती तो उनके अपने हैं ही वहाँ पर जाते भी रहे हैं और उनके बीच से निकला है राश्टरपती के पर पूरे गाओं को गर्व है हमें इसे जोड़ी ये तमाम कहानिया स्टोरी देखी है लेकिन प्रधार मंत्री को अपने बीच में पाकर निश्चित तौर पर बेहद प्रसंद है गाओं के जो बच्चे हैं बुजर्ग हैं महिलाएं हैं और ये महिलाओं का एक दल है बच् और निश्चित तौर पर बेहद ये एक भावुक्षण भी कहा जाएगा यहां के लोगों के लिए क्योंकि प्रधार मंत्री को अपने सामने देखना उनसे समवाद इस्थाफित करना निश्चित तौर पर एक अद्भुत पल कहा जाएगा प्रधान मंत्री ने अभी पत्री देवी के बंदर का भी दर्शन किये राष्टपती जी के साथ में और इसके साथी साथ वो इस पराउक गाउं में उन्होंने आम लोगों से मुलकात की ऐसी नगरी अपनी पुरातन सामर्थ के साथ नए रंगरूप में सज सकती हैं यह उत्तर प्रदेश की